Hello viewers, welcome to my channel KK Corner. आज मैं आप लोगों के लिए एक Cube Root की ट्रिक लाई हूँ। इस ट्रिक को यूज़ करते हुए आप Cube Root किसी भी परफेक्ट क्यूब नंबर का आप Cube Root कुछ ही सेकंड्स में मालूम कर सकते हैं। थ्री सेकंड फोर सेकंड्स में आप इजीली उसका आंसर मालूम कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ तीन स्टेप्स को फॉलो करना है और आप जल्द से जल्द Cube Root मालूम कर सकते हैं एक ट्रिक को इस्तेमाल करते हुए। चलें जल्दी जल्दी करते हैं। सबसे पहले आप, मैंने ये एक नंबर ले लिया है, ठीक है। इसका आपने लास्ट डिजिट देखना है। लास्ट डिजिट क्या है यहाँ पर? सेवन। सेवन यहाँ पर एक लिस्ट मैंने बनाई हुई है जो है सारे क्यूब्स की। वन का क्यूब क्या है? वन। टू का क्यूब क्या है? एट। थ्री का क्यूब क्या है? Twenty seven. इस तरीके से मैंने अप टू नाइन तक एक लिस्ट बनाई हुई है, उसको हमने फोकस में रखना है। फाइन। सेवन किस क्यूब के लास्ट में आता है? किस क्यूब के लास्ट में आता है? इस क्यूब के लास्ट में आता है। तो ये सेवन का हम Cube Root उठाएंगे थ्री। ऑलराइट, फर्स्ट स्टेप हो गया हमारा ये कि हम लास्ट डिजिट को देखेंगे, उस लास्ट डिजिट को देखते हुए हम क्यूब का लास्ट डिजिट देखेंगे। जिसके भी क्यूब के लास्ट डिजिट में वो नंबर आए उसका Cube Root लिखेंगे। फाइन। उसके बाद जो दो नंबर्स हैं इसको आपने करना है इग्नोर। सेकेंड स्टेप हो गया ये, दो नंबर्स आपने इग्नोर कर देने, बाकी आपके पास बच गए दो। यहाँ पर ट्वेल्व नंबर, ट्वेल्व ये खुद एक परफेक्ट क्यूब नहीं है, तो हमने इसका नियरेस्ट परफेक्ट क्यूब नंबर देखना है। नियरेस्ट यहाँ से अगर हम देख रहे हैं तो, तो नियरेस्ट परफेक्ट क्यूब इसमें से कौन सा आएगा? एट, क्योंकि ट्वेंटी सेवन तो ट्वेल्व से ग्रेटर नंबर है, तो इससे नियरेस्ट कौन सा हो जाएगा? एट। एट परफेक्ट क्यूब है ट्वेल्व के नियरेस्ट, उसका हमने Cube Root लिखना है। तो एट का Cube Root क्या है? टू। देखें सॉल्व हो गया। इस पूरे नंबर का Cube Root हमने कुछ ही सेकंड्स में मालूम कर लिया जो है ट्वेंटी थ्री। एक और क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं ताकि प्रूफ हो जाए और आप कैलकुलेट भी कर सकते हैं ताकि आपको कंफर्म हो जाए कि ये वाकई ही सही ट्रिक है। ऑलराइट, सबसे पहले हमने लास्ट डिजिट को देखना है, थ्री। थ्री किस नंबर के लास्ट में आ रहा है? इस नंबर के लास्ट में आ रहा है, इसका हमने Cube Root लिखना है जो कि है सेवन। ऑलराइट, उसके बाद दो डिजिट्स को हमने करना है इग्नोर। फिर हमने देखना है रिमेनिंग नंबर जो है उसका नियरेस्ट क्यूब क्या है, सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एट। उसका नियरेस्ट क्यूब क्या है, यहाँ पे आके देख लेते हैं। नियरेस्ट क्यूब है फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, क्योंकि सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन से ग्रेटर नंबर है। उसका हमने Cube Root देखना है। इसका Cube Root क्या है, नियरेस्ट क्यूब का एट, एटी सेवन हो, हो गया।
एक और करके देखते हैं। लास्ट नंबर क्या है? नाइन। नाइन किसके एंड में आता है? नाइन आता है नाइन के एंड में। हमने नाइन लिख लिया। ऑलराइट, उसके बाद दो डिजिट्स को हमने करना है इग्नोर, बिल्कुल इग्नोर। उसके बाद हमने देखना है जो भी रिमेनिंग नंबर है उसका नियरेस्ट क्यूब क्या हमारे पास परफेक्ट बन के आता है। सेवन हंड्रेड फोर का नियरेस्ट क्यूब क्या है? Again this is the nearest cube five hundred twelve, जिसका Cube Root है एट, तो एटी नाइन हो गया। इसी तरीके से आप किसी भी नंबर जो कि परफेक्ट क्यूब हो, जितना बड़े से बड़ा नंबर होगा कोई मसला नहीं है, आप इस ट्रिक को यूज़ करते हुए आप इजीली उसका Cube Root मालूम कर सकते हैं। Thank you so much. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी वीडियोस भी लाइक कीजिएगा। Thank you so much.